Hello everyone, मैं हूं doctor Dhwani Jain and welcome back to my channel Health and Wealth. बहुत से लोगों को ये कंप्लेन रहती है कि मैं जब भी डॉक्टर के पास जाता हूँ कुछ तकलीफ लेके, जैसे कि बोन पेन है या मसल पेन है या जॉइंट पेन है, कमज़ोरी है, हेयर लॉस है एटसेट्रा, तो वो हमेशा मुझे विटामिन डी चेक करवाने बोलते हैं। तो आखिर ये विटामिन डी है क्या? इस वीडियो में मैं आपको विटामिन डी के बारे में सारी जानकारी देने वाली हूँ, जैसे कि विटामिन डी क्या होता है, वो इम्पोर्टेंट क्यों होता है, कैसे बनता है, उसे सनशाइन विटामिन क्यों बोलते हैं, विटामिन डी कम होने से क्या तकलीफें हो सकती है, क्या खाने से हमें विटामिन डी मिल सकता है एटसेट्रा। लेकिन आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइबर्स जब बढ़ते हैं तब हमें बहुत ही खुशी मिलती है और मोटिवेशन भी मिलता है, इसलिए प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। अब हम आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले हम जानते हैं कि विटामिन डी कैसे बनता है और उसे सनशाइन विटामिन क्यों बोलते हैं। हम सभी जानते हैं कि विटामिन डी का मेन सोर्स है सनलाइट। जब भी सनलाइट हमारे स्किन से एक्सपोज होती है तो सबसे पहले यूवी बी रेज हमारे स्किन के अंदर जाकर कोलेस्ट्रॉल से कंबाइन हो जाती है और ये मिक्सचर लिवर के अंदर एक रिएक्शन करता है, जिसकी वजह से विटामिन डी प्रोड्यूस होता है और इसी के कारण विटामिन डी को सनशाइन विटामिन बोला जाता है। ये विटामिन डी अगर कम होता है तो इसे हम बोलते हैं vitamin D deficiency, जिसके कारण हमारी बॉडी में बहुत सारे साइंस एंड symptoms हो सकते हैं, जो कि है सबसे पहले रिपीटेड इन्फेक्शंस एंड सिकनेस, यानी कि जब भी हमारा विटामिन डी कम हो जाता है तो पॉसिबिलिटी है कि हम ज़्यादा बीमार पड़ने लगते हैं या हमारे में बॉडी में ज़्यादा इन्फेक्शंस होने लगते हैं, क्योंकि विटामिन डी हमारे इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग रखता है और अगर ये विटामिन डी कम हो जाता है तो ऑब्वियसली हमारी इम्यूनिटी भी कम हो जाती है, जिससे इन्फेक्शंस के चांसेस बढ़ सकते हैं। सेकेंड है फटीग एंड टायर्डनेस। स्टडीज बताते हैं कि जिनमें विटामिन डी लेवल्स कम होते हैं उनमें टायर्डनेस, थकानपन ज़्यादा होता है। नेक्स्ट है bone and back pain. Vitamin D हमारे बोन हेल्थ को मेंटेन करता है और हमारी बॉडी में जो कैल्शियम है उसकी अब्जॉर्प्शन बढ़ाता है, जिससे हमारी बोन हेल्थ एकदम परफेक्ट रहती है। और अगर हमारी विटामिन डी deficiency है तो पॉसिबिलिटी है कि हमें bone pains and back pain हो सकते हैं। तो अगर आपको भी बैक पेन हो रहा है तो आप ज़रूर विटामिन डी deficiency है कि नहीं आप चेक करवा लीजिए और ऊपर जो मैंने लिंक दी है बैक पेन रिलीफ एक्सरसाइज की, वो ज़रूर चेक कीजिए।
नेक्स्ट है इम्पेयर्ड वुंड हीलिंग। अगर हमारी बॉडी में vitamin D deficiency होती है तो पॉसिबिलिटी है कि हमारी बॉडी के अंदर जो इन्फ्लेमेटरी मार्कर्स होते हैं, यानी कि जिससे जो सब्सटेंसेस जिससे हमारे बॉडी में इन्फ्लेमेशन बढ़ता है, वो इंक्रीज हो जाते हैं, जिसकी वजह से हमारे जख्म भरने में टाइम लगता है या डीले हो सकता है या भरते ही नहीं है। नेक्स्ट है बोन लॉस। विटामिन डी हमारे बॉडी में कैल्शियम अब्जॉर्प्शन और बोन मेटाबॉलिज्म बरकरार रखने के लिए बहुत ही अच्छा रोल प्ले करता है और इसीलिए अगर हमें vitamin D deficiency होती है तो बोन लॉस भी इंक्रीज हो जाता है, जिससे फ्रैक्चर्स की रिस्क भी बढ़ती जाती है। नेक्स्ट है मसल पेन। अगर vitamin D deficiency होती है तो हमारे मसल्स के अंदर जो पेन रिसेप्टर्स होते हैं वो स्टिम्युलेट हो जाते हैं और इसकी वजह से हमारे मसल में पेन एंड सेंसिटिविटी बढ़ सकती है। अब हम देखते हैं कि vitamin D deficiency के Risk factors क्या है, यानी कि ये किन में ज़्यादा पाया जाता है। तो सबसे पहले है डार्क स्किन पीपल, यानी कि जिनकी स्किन कलर थोड़ा डार्क है उनमें vitamin D deficiency के हायर चांसेस है, क्योंकि उनके स्किन में एक मेलानिन नाम का पिगमेंट होता है जिसके कारण जो सनलाइट स्किन में आती है वो पहले ही मेलानिन अब्जॉर्ब कर लेता है और अंदर तक पहुंच ही नहीं पाता है। सेकेंड है old age. Old age older population में vitamin D deficiency ज़्यादा कॉमन है। थर्ड है उन लोगों को जिन्हें मिल्क एंड मिल्क प्रोडक्ट्स की एलर्जी होती है, उनमें vitamin D deficiency काफ़ी कॉमन है। नेक्स्ट है जो लोग कम्प्लीटली वीगन होते हैं या वेजिटेरियन होते हैं उनमें भी vitamin D deficiency common है। और लास्टली जो लोग धूप में नहीं जाते हैं या most of the times sunscreen लगाकर ही जाते हैं उनमें भी vitamin D deficiency होने के बहुत ही ज़्यादा चांसेस है। अब हम देखते हैं कि कौन सी तीन चीज़ें हैं जिससे हमारे विटामिन डी लेवल्स एकदम परफेक्ट मेंटेन हो सकते हैं। सबसे पहले मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है जो है सनलाइट। आपको सनलाइट में ज़्यादा घूमना है, ज़्यादा एक्सपोज करनी है अपनी स्किन को, जिससे सनलाइट ज़्यादा पेनिट्रेट होगी स्किन के अंदर और विटामिन डी बढ़ता रहेगा। लेकिन सनलाइट लेने में आपको कुछ चीज़ें याद रखनी है। सबसे पहले आपको ten A M to twelve noon के बीच में ही सनलाइट लेनी है। दूसरी चीज़, आप कोशिश कीजिए आपकी ज़्यादा से ज़्यादा स्किन एक्सपोज हो, जैसे कि पूरे हाथ, पैर, बैक, ये सब पार्ट्स एक्सपोज हो। जो लाइट स्किन पीपल है उन्हें पंद्रह मिनट सनलाइट में काफ़ी रहते हैं, लेकिन जो डार्क स्किन पीपल है उन्हें कम से कम थर्टी मिनट्स ज़रूर सनलाइट में रहना चाहिए।
और एक और बात, आप सनस्क्रीन लगाकर बिल्कुल ना जाए सनलाइट में अगर आपके विटामिन डी लेवल्स कम है। सेकेंड है फूड प्रोडक्ट्स। मेनली जो वेजिटेरियंस होते हैं उनके लिए मिल्क एंड मिल्क प्रोडक्ट्स एक बहुत ही अच्छा सोर्स होता है विटामिन डी के लिए, specially cow's milk and fortified yogurt. लेकिन जो नॉन वेजिटेरियंस होते हैं उनके लिए दूसरे ऑप्शंस भी हैं, जैसे कि egg yolk, cod liver oil, fishes like salmons and tuna. Lastly, अगर ये दोनों भी चीज़ काम नहीं आ रही है तो आपको ऑब्वियसली विटामिन डी के सप्लीमेंट्स लेने पड़ते हैं, जो आप आपके डॉक्टर से कंसल्ट करवा के ले सकते हैं। अब हम देखते हैं कि हमें पूरे दिन में विटामिन डी का इंटेक कितना लेना चाहिए। तो recommended daily intake vitamin D का है four hundred to eight hundred international units per day या तो ten to twenty micrograms per day. लेकिन अगर बहुत ही ज़्यादा डेफिशिएंसी है आपको तो वो थाउजेंड इंटरनेशनल यूनिट्स तक भी आप बढ़ा सकते हैं। तो I hope आपको समझ गया होगा कि विटामिन डी क्यों इतना इम्पोर्टेंट है और अगर वो लेवल्स आपके बॉडी में कम है तो आप उसे कैसे बढ़ा सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, आपके दोस्तों के साथ शेयर कीजिए ताकि उन्हें विटामिन डी की डेफिशिएंसी ना हो। और बने रहिए मेरे चैनल पे क्योंकि मैं ऐसे ही वीडियोस हर हफ्ते लाती रहती हूँ। अगर आपको कोई टॉपिक पे स्पेसिफिक वीडियोस चाहिए तो ज़रूर मेरे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए and I will come back with one soon. Till then keep moving and stay fit.